आपी चब मच्छे रहे की कोन है की आप इसके पीछे निकालिए और जित्ते भी होना जहां तक हमारा इंफर्मेशन है ये रेप है और रेप के साथ-साथ मडर कर दिये तो हम कांगरेस पार्टी फिरोस खान अमजद उल्ला खान साब भी बोलेंगे मैं ये मांगता हूँ कि जितने भी लोग इसके अंदर इन्वाल होए उनको इमीडियेटली पकड़ना इमीडियेटली उनके ओपर मडर चार्ज, रेप चार्ज, राउडी शीट, उसके बाद में पीडियाप्ट, फास्ट ट्रैक कोट है ना, छे महने के अंदर जज्जमेंट हो जाना और ये जो भी सुवर के पिले है इन्नों को फासी की सजा होना और जब तक ये नहीं होगा हम आपके साथ है और ये जो भी वाख्या हुआ चलिए अब उन्हों टियरेस की हुकूमत है आज का जो वाख्या है ये जूरी मेटला पुलिस टेशन लिमिट्स का हमारे सर सदार कम्यूनिटी की बच्ची 17 साल की बच्ची साड़े-दस बजे नजर नहीं आती साड़े-गारा बजे हमारे पूरे भाया जुरी मेटला पुलिस टेशन पहुंचते और साड़े-बारा बजे एक मिसिंग कंप्लेंट फाइल होती और धाई बजे रात में जो विक्टि की लाश मिलती और पुलिस ये बात बोलती अब इन्वेस्टिकेशन कर रहे हैं डक्टरों के रिपोर्ट आना है मर जा तक हमार को और आपको इंफ्रमेशन है बच्ची का रेप हुआ मडर हुआ मुख्यमंत्री ये बात बोलते कि तेलंगाना में रेप कम हो गए मडर कम हो दकेती कम हो गए मगर हिसाब देखे तो दकेती बढ़ गई रेपां बढ़ गए डी जी पी साब महेंदर एडी आके बोलते कि हम इतने कैमरेज लगा दिये और पुलिस इतना भितरीन काम कर रही मच्छर भी ने बच सकता तो बच्ची की लाश मिली कल रात में धाई बजे और आप तक पुलिस को कलू भी नहीं है पुलिस को रत्ता बराबर भी ने मालूं कि आखिर है क्या आज फिरोज खान कांगरेस पार्टी और अमजद उल्ला खान साब एमबीटी पार्टी ये मांग रखते हैं कि इमीडियेटली जित्ते भी लोग इसके अंदर इन्वाल है इमीडियेटली स्पेशल टी मां दालिए रात और दिन जद्जो दहत करिए और पूरे ये सुवर के पिलों को पकड़ के लाईए मडर केस रेप केस दालिए राओडी शीट खोलिए पीडियाग दालिए फास्ट ट्रैक कोड दालिए छे मेने के अंदर जज्जमेंट होना और ये सुवर के पिलों को फांसी की सजा होना ये कांगरेस पार्टी और फिरोस्थान की मांग है और जब तक आप लोग को सबको इंसाफ नहीं मिलीगा हम लोग चैन्ज से रहने वाले नहीं है आपके साथ रहेंगे हम रात और दिन और जो भी पॉलिस ऑफिसर है उसके पर हम प्रेशर डालेंगे दवाउ डालेंगे और ये इनसाफ आपके परिवार को होना क्योंकि ये जो भी वाख्या हुआ ये किसी के घर में ने होना किसी की बेटी के साथ ने होना तो ये बहुत तकलीफ देने का वाख्या है क्योंकि हर किसी के घर में जवान भेन या बेटी है और तेलेंगाना में जब पर पॉलिस हम भेतरीन काम कर रहें बोलें आज उनके नाक के निचे से एक बच्छी गईब हो जाती मरडर होता रेप होता तो इसके लिए हम टोटल आपके साथ है और जब तक इनसाफ नहीं मिलेंगा और ये कुट्टे के पिले रहो या वो सुवर के पिले जब तक इनको मौत की सजा नहीं सुनेंगे आप और हम जद्दो जहत करते रहेंगे सुक्रिया धनेवाद यह बच्छी के चाचा है यह बाद करते हैं आपकी तरब जब तरटी के बाद और डिनर होने के बाद ऐसा वाक के लिए असा भार निकले उसके बाद और लापता वहां से साड़े दस को जैसे कि हम लोग को पता चला है हम लोग आजो बाजो घुमना पुरा देखना चालू कि पुरा चेक कि अब हमारे को टेंक्शन बढ़ने के कार लिखाया तो उसके बाद कि कंप्लेंट लिखाने के बाद हम आजो बाजो के जहां पर भी बश्टाप हो या जो भी हो ऐसा पुरा राउंड देखके घुमके आए हम लोग भी घर के पास तीनवे के करीब गए ते उसी टाइम पे टू थर्टी से त्री के बीच में हमारे को जड़ी मेटला पीए से कॉल आता है कि हम पर हमें एक डिट बॉड़ी फॉंडी है ओ एक बार आप आके देखो ओ आपके हो सकते है क्या मतलब हाँ ठीक है बोलकर हम लगो हम पर गए स्पॉट पर गए हम जाके देखे हो हमारी बहेंती ओ जहां पर गिरी हुई थी ओ पर रनिंग रूट है पूरा पूरा रनिंग रूट है वहां पर अभी कंप्लेंट देने के बाद और पूरा इन्वेस्टिकेशन चालू कि है सब कि हम लोग सुबह से अभी तक घुम रहे हैं पर अभी तक भी हम लोग को बोल रहे हैं कि कुछ अभी पता नहीं चला है जो क नहीं को होने के बाद हम सम्हारे को बोलेंगे पिर उसके बाद हम लोगहोगों सी आइए वहाँ के साथ यहां तक आ है यहां पर आके वह पूरे ड्क्टर से बात कर रहे हूं हो एक बात है कि हाथसा कल रात अतिन बजे हुए औस एफान पॉ Apa आज श्यृपज के सा ओ har मॉन विवेक वहां पर नहीं आए जो हमारे वहांके लोकल कार्परेटर तो सुरेश रड़ी साहब वह भी अभी तक वहां पर नहीं आए आके पूछा तक भी नहीं घर तक अब वह हमें ऐसे लग रहा है कि शाथ जो गरीब लोग के पास नहीं जाते होंगे पैसे वाले पास जाते होंगे वैसा कुछ होगा अभी तक आके किसी ने पूछा नहीं हम बस मीडिया वाले से पीएस वाले से और जितने पोल्टिकल लीडर से और जितने अपने भाई है जितने आप लोग आए हो हम आपके सामने ही कि धन्यवाद करते हैं कि हमको इंसाफ चाहिए ऐसा जो आज हमारी भेहन के साथ हुआ कल और किसी के साथ हो सकता है शायद उसने और कितने लोगों के साथ किया होगा वैसा भी हो सकता है हमें इंसाफ चाहिए और जरूर भकड़ना चाहिए हैं उसको फगड़ के सजा देना जरूरी है यह क्या है बोले तो साइद हो अमीर की लड़की अगर ग्यांग रेप होता है तो अभी तक बहुत सो लीडरां MPM में पहुंच जाते थे हम गरीब लोग हैं लोग का काम करके जीते हैं हम लोग साम का खाना चलता है तो कभी नहीं तो हमारे लिए अभी तक कोई आके नहीं देखें फुरुषकन साब आये हैं और अपने अम्जदिल्ला साब आये हैं बहुत बहुत धन्यवाज करते हैं हम लोग तो पैच्छानता भी नहीं साब लोगों को खले टीवी में देखते हैं तो आज हमारी फर्याद लेके यहां लोग हैं तो इसलिए हमारे पास कोई आय नहीं है वही अमीर की लड़की रहती तो पूरी लाइन लग जाती थी इस पीर डीएस सी कमिश्णर बहुत आजाते थे लेकिन हमारे पास अभी तक कोई हमारा आता ना कोई पता आके हमारे को पूँच रहे हैं तो सरकल साब हो रह है कि बच्ची मिसिंग हुई साड़े दस बजे और इनके फैमिली मिंबर्स पूली स्टेशन को इनफार्म करें ग्यारा और साड़े ग्यारा के बीच में अगर पूलीस जबी आक्शन में आ जाती तो अगर इमीडियेट जबी खाली बिल्डिंगों की सर्चिंग करती या इ सकाटलेंड पूलीस से हम मुखाबला करते लेकिन जमीनी हकीकत यह है कि बच्ची साड़े दस बजे से लेखे धाई बजे तक हम बच्ची को नए ढूने धाई बजे कोई एक इनफाम कर रहा पूलीस को फोन करके तो धाई बजे रात को जो है हम जाके देख रहे हमारे ये बिचारे बच्ची सुपकी बच्ची है कि चाहिए हो सिक की रहो इंदू की रहो मुसलमान की रहो तो मैं और फिरोस खां हम दोनों इसलिए आए कि मैं मेरी बच्ची समझ कि आया फिरोस खां अपनी बच्ची समझ के यहां पर आए तो हमारा मुतालबा है कि जो डाक्टर द ये लड़की एक लड़का जाते वे उसमें आइडेंटिफाई हो रहा थी है, लड़की जाते वे मालूम हुआ बोलके देख रहे हैं वो लोग, तो उमीद करता हूँ कि जल्द से जल्द खातिल को ढूनेंगे और इन लोगों के साथ इंसाफ किया जाएंगा, जड़ तक इनसाफ नहीं मिलींगा, हम भी यहीं डटे रहेंगे इन्शाल्ला, हम सब मिलकर इस मासुम बच्ची के लिए लड़ेंगे इन्शाल्ला, बोलो बोलो, ये लड़की के वालिद है, क्या नाम है आपका? मेरा नाम बचन सिंग है, हम निजाम सरकार के जमाने से यहां पर हम जी रहे हैं, हम उर्वसिस आपको हर दिक परदाम करते हैं, कि उर्वसिस साब हम के लिए को गलत नहीं करते, उनके लिए हम निजाम सरकार के जमाने से पुर्वदों से हम जी रहे हैं, मेरे ये की रिकोर्स है कि मैं बेटी का बाप हूँ लेकिन आज मेरी बेटी बल्दान हुई कल किसी की बेटी बल्दान ना हो सब के लिए मैं ये की दर्गास करता हूँ और वे से साथ बस बीचारे लड़की के वालिद है बो ज्यादा गमजदा है ये तो हम उमीद करते हैं कि जल से जल इंसाफ मिलेंगा